हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम रीना है वेलकम टू माई चैनल रीना की रसोई आज हम कस्टड बनाएंगे कस्टड छोटे और बड़ो दोनों को ही बहुत पसंद आता है इसे हम स्नैक्स या डेजर्ट की रूपे सर्फ कर सकते हैं तो चले शुरू करते हैं अपनी आज की रेसिप सबसे पहले हम दूद को उबालेंगे अब दूद में शकर मिलाकर अच्छे से मिक्स कर देंगे अब कस्टड पौडर को ठंडे दूद में अच्छे से घोल कर इसे हम दूद में धीरे-धीरे मिक्स करेंगे साथ हमें दूद को चलाते भी रहना है ताकि दूद जलेना दूद को हम गाड़ा होने तक पकाएंगे यह अभी गाड़ा हो चुका है इसे जादा गाड़ा नहीं करेंगे इसे हम ठंडा करकी एक मिक्सर जार में मिक्स कर लेंगे ताकि कस्टर्ड स्मूथ हो जाए सर्फ करने के लिए सर्विंग बॉल में हम पहले कटे हुए फ्रूट्स डालेंगे आप अपनी पसंद के अनुसार फ्रूट्स ले सकते हैं इसके बाद हम उपर से कस्टर्ड डालेंगे मैंने कस्टड डालने के बाद उपर से अनार और बारिक कटे हुए काजू और बदाम भी डाले हैं कस्टड को ठंडा ही सर्फ करें यदि ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और मेरे चनल को सब्सक्राइब करें काई समय हैं